Hello doston, Swagat है आप लोगों का फिर से हमारे चैनल SADGURU HELP EDUCATION में। आज हम लोग पढ़ेंगे सुमित्रानन्द पंत जी के जीवन परिचय के बारे में। तो चलिए वीडियो को लेट न करते हुए स्टार्ट करते हैं। सुमित्रानन्द पंत का जन्म सन उन्नीस सौ ईस्वी में कौसानी ग्राम जिला अल्मोड़ा उत्तरांचल में हुआ था। जन्म के छः घंटे बाद ही माता का देहांत हो गया और इनका लालन पालन प्रकृति के गोद में हुआ। प्रारंभिक शिक्षा गांव में ही हुई और हाई स्कूल की परीक्षा वाराणसी से पास करके प्रयाग में मेवाड़ सेंट्रल कॉलेज में प्रविष्ट हुए, किंतु सन 1921 ईस्वी में असहयोग आंदोलन प्रारंभ होने पर कॉलेज छोड़कर साहित्य साधना में प्रवृत्त हुए। इन्होंने संस्कृत, अंग्रेजी तथा बंगला भाषा का अध्ययन किया। सन 1950 ईस्वी में पंत जी ऑल इंडिया रेडियो के परामर्शदाता के पद पर नियुक्त हुए। लंबे समय तक यह हिंदी साहित्य की निरंतर सेवा किए। साहित्य अकादमी ने विशिष्ट साहित्य सेवा के लिए इन्हें पुरस्कृत किया तथा भारत सरकार ने पद्म भूषण अलंकार से सम्मानित किया। इनकी कृति चिदम्बरा पर भारतीय ज्ञानपीठ का एक लाख का पुरस्कार प्रदान किया गया। सरस्वती के इस पुजारी का सन 1977 ईस्वी को देहांत हो गया। आज के लिए बस इतना ही। अगर आप लोगों को हिंदी से related किसी भी टॉपिक में कोई भी परेशानी हो रहा है तो comment box में जवाब दें, उसका Jald Se Jald hal Karke एक वीडियो के Madhyam से बता दिया जाएगा। धन्यवाद।